हाय गाइस मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए latest update please channel subscribe कर लेना। गाइस देखिए सिद्धार्थ का इंटरव्यू आया है, आज का ही है और बहुत हैंडसम लग रहे हैं सिद्धार्थ इस इंटरव्यू में। क्या क्या कहा है उन्होंने मैं आपको बताऊँगी इस वीडियो में। गाइस rapid fire round हुआ है कि क्वेश्चन पूछे गए हैं और सिद्धार्थ ने उनके आंसर दिए हैं। देखिए सिद्धार्थ से क्या क्या क्वेश्चन किए गए मैं आपको बताती हूँ इस वीडियो में। फ़र्स्ट क्वेश्चन तो यही था कि कभी ऐसे कोई स्टार के साथ काम किया है जिसके साथ आप नहीं करना चाहते थे? तो सिद्धार्थ का आंसर था हाँ। देखिए, सभी को ऐसे कोई स्टार के साथ काम करना पड़ता है कई बार कि आप नहीं करना चाहते हैं, लेकिन प्रोजेक्ट अच्छा होता है तो आपको करना पड़ता है। सेकंड क्वेश्चन ये था कि कभी ऐसे प्रोजेक्ट पे काम किया है जिसके बाद आपको रिग्रेट हुआ, यानी करते ही करते आपको लगने लगा कि नहीं करना चाहिए था ये प्रोजेक्ट। तो सिद्धार्थ ने कहा, ऐसा हुआ है मेरे करियर की शुरुआती दिनों में कि मुझे वो काम करना नहीं चाहिए था, लेकिन मैंने किया। फिर एक इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन था कि कभी किसी को जान पूछकर अवॉइड किया है, जैसे कभी कोई पार्टी में मिला हो और आप उससे जान पूछकर बात नहीं करना चाहते हो। तो सिद्धार्थ ने कहा, नहीं, मैं इस तरह का इंसान नहीं हूँ कि किसी को जान पूछकर अवॉइड करूँ। हालाँकि नो कन्वर्सेशन नहीं हुई होगी कि भाई ज़्यादा बात नहीं करनी है, लेकिन हाय हेलो ठीक ठाक पूछना, इतनी बात हो जाती है, मैं ज़्यादातर किसी को अवॉइड नहीं करता हूँ। एक क्वेश्चन सिद्धार्थ से ये था कि कभी लाइफ में किसी से प्यार किया है और उसको बोला ना हो तो सोचिए ऐसा हुआ होगा क्या कि भाई सिद्धार्थ किसी से प्यार करते हो और बोला ना हो? सिद्धार्थ का आंसर था यस। उन्होंने कहा काफी यंग था मैं, जैसे क्रश होते हैं लोगों को, तो मैंने बोला नहीं कि भाई क्रश है मुझे या मैं आपको पसंद करता हूँ। तो ये था सिद्धार्थ का आंसर। एक क्वेश्चन ये था कि आप कभी किसी और की सक्सेस पे एक्साइटेड हुए हैं? तो सिद्धार्थ ने कहा यस, किसी और की सक्सेस पे मैं हुआ हूँ, खुश हुआ हूँ, एक्साइटेड भी हुआ हूँ, लेकिन सेम टाइम मुझे ये भी लगा है कि भाई मुझे भी ऐसा करना चाहिए था या मैं भी ऐसा करता। उन्होंने फिर से कहा कि मैं किसी की सक्सेस के लिए बहुत खुश हुआ हूँ, बहुत एक्साइटेड रहा हूँ, लेकिन सेम टाइम मैंने ये भी सोचा कि आई विश ये मैंने किया होता। जी हाँ। एक क्वेश्चन ये था गाइस कि कभी आपने कोई बात किसी इंसान को गुस्से में बोली है जो आप नहीं बोलना चाहते थे और बाद में आपको उसका रिग्रेट हुआ हो? तो सिद्धार्थ ने कहा यस, लॉट्स ऑफ टाइम ऐसा हुआ है, क्योंकि मैं हर्ट था तो सामने वाले को भी हर्ट करना चाहता था, इसलिए ऐसा हुआ। ऐसा नहीं था कि मेरी इंटेंशन ऐसी होती है कि भाई मैं सामने वाले को हर्ट करूं, लेकिन वो सिचुएशन ऐसी होती है, गुस्सा होता है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई खुद को बैड फील हो रहा होता है तो ऐसा लगता है कि सामने वाले को भी बैड फील हो, इसलिए गुस्से में बातें हो जाती हैं, जिसका मुझे बाद में बहुत रिग्रेट होता है। सो गाइज, ये था सिद्धार्थ का आज का interview. Film fair YouTube channel है, उस पर आया है, आप जाके वीडियो भी देख सकते हैं। जी हाँ, प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.